राम राम दोस्तों, जैसा कि कपास या कॉटन की खेती में आप नरमे की खेती में पहला स्प्रे कौन सा करें और रासायनिक छोड़कर आप जैविक की तरफ अग्रसर हो, जिससे आपके पौधे में जो बीमारियां लगती हैं, जैसे सफ़ेद मच्छर है, हरा मच्छर है, ये आप देख सकते हैं, साथ ही साथ थ्रिप्स है, इन सभी को कंट्रोल करने के लिए आप अपने कपास की खेती में, कॉटन की खेती में कौन सा स्प्रे करें, तो उसी की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहें। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे खेतीबाड़ी और बागवानी संबंधित नई नई वीडियो आपको मिलती रहें सिर्फ HSP kisan के यूट्यूब चैनल से। ये हमारी जो कॉटन की खेती आप देख सकते हैं, इसकी हाइट लगभग चार फीट, साढ़े तीन से चार फीट की हो चुकी है और इसमें इस समय फूल व फल भी ज़बरदस्त आया हुआ है, आप देख सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ हमारे जो कॉटन की खेती या kapas ki kheti में इस समय जो सफ़ेद मच्छर है, हरा मच्छर है, थ्रिप्स है और भी जो मरोड़िया रोग है, ये आने की संभावना रहती है। तो इस समय हमें कौन से स्प्रे अपनी कॉटन की खेती में करने हैं, तो उसके लिए आपको कौन से स्प्रे करने हैं, तो हम बता रहे हैं यहाँ पर जैविक प्रोडक्ट, तो आप उनका स्प्रे कर सकते हैं। साथ ही साथ रासायनिक में ये रहता है कि आप दो प्रोडक्ट्स यानी जो दो, दो दवाई हैं उनसे ज़्यादा यदि आप एक साथ मिलाकर स्प्रे करेंगे तो उनका साइड इफ़ेक्ट आपकी फसल पर पड़ सकता है या फिर उनका रिजल्ट उस प्रकार नहीं रहता है। तो ये जो हम ऑर्गेनिक जो जैविक दवाइयाँ बता रहे हैं, इनको आप दो, तीन, चार कितनी को भी एक साथ मिक्स कर कर अपने जो खेती में स्प्रे कर सकते हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते और इसमें आपकी जो फसल को कोई नुकसान नहीं होता। अब हम बात करते हैं कौन सा स्प्रे आपको लेना है। तो जैसा कि पौधे की नियमित बढ़वार के लिए आपको लेना है, ग्रो आता है एनपी, सॉरी ग्रो आता है ग्रीन प्लांट कंपनी के जो प्रोडक्ट हम यहाँ पर बता रहे हैं, ग्रो आते हैं, ग्रो आता है, या आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। उसी के साथ साथ आता है नाइट्रो किंग आता है एक ग्रो आपके पौधे की बढ़वार के लिए, जो आपकी ऊपर से बढ़वार रुक गई है उसके लिए, नाइट्रो किंग जो पौधे में पोषक तत्वों की पूर्ति करने के लिए उसका काम करेगा। साथ ही साथ जैसा कि मच्छरों के लिए आप एनपी नीम ऑयल का उपयोग कर सकते हैं। किसी भी प्रकार के मच्छर हैं, सफ़ेद है, हरा है, साथ ही साथ जो थ्रिप्स की समस्या है वो भी इससे कंट्रोल हो जाती है एनपी से। तो इनका आपको तीनों का एक साथ अपने स्प्रे टैंक में लेना है, तो उसकी मात्रा हम यहाँ पर बता रहे हैं, आप नोट कर लीजिए। जो आपको एनपी की मात्रा लेनी है पंद्रह से बीस एम एल लेनी है प्रति स्प्रे टैंक। उसी के साथ साथ ग्रो और नाइट्रो किंग की मात्रा आपको पैंतीस एम एल प्रति स्प्रे टैंक के हिसाब से लेनी है, पैंतीस एम एल ग्रो, पैंतीस एम एल नाइट्रोकिंग। उसी के साथ साथ आप अपनी कॉटन की फसल में या कपास की फसल, नरमे की फसल में स्प्रे कर सकते हैं। स्प्रे के कम से कम दो से तीन घंटे की धूप लगना अति आवश्यक है। तो जो आपके कॉटन या kapas ki kheti में ये समस्या है ये सारी दूर हो जाएंगी और इसके बहुत ही ज़्यादा शानदार परिणाम आपको मिलेंगे और कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपकी फसल पर, आपकी सेहत पर इन प्रोडक्ट का नहीं पड़ने वाला है। तो इस वीडियो के माध्यम से जो हमने जानकारी दी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करना ना भूलें और नई नई वीडियो के लिए आप जुड़े रहें HSP kisan के यूट्यूब चैनल से।